Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 29 नवंबर 2022 के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं एग्जाम के व्यू से, और ये सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप अपना प्यार इस तरह बनाए रखें ताकि इस तरह की सीरीज मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँ। क्वेश्चन है पहला कि भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष किसे चुना गया है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, पीटी उषा को। एथलीट पीटी उषा को भारतीय ओलंपिक संघ, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया है। संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमऊ शक्ति 2022 निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच आयोजित होने वाली युद्धाभ्यास है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, भारत और मलेशिया के बीच। भारत और मलेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमऊ शक्ति 2022 28 नवंबर को मलेशिया के क्लोंग स्थित पुलाई में शुरू हुआ, जो 12 दिसंबर 2022 तक चलेगा। हरिमऊ शक्ति अभ्यास भारत और मलेशियाई सेना के बीच किया जाने वाला वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास है और यह 2012 से आयोजित की जा रही है। भारत सरकार द्वारा सशस्त्र सेना ध्वज दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, 29 नवंबर को। समुद्र तटों की स्वच्छता के लिए निम्न में से किस राज्य सरकार ने दिव्यस फाउंडेशन और भामला फाउंडेशन द्वारा आयोजित क्लीन ए थॉन पहल की शुरुआत की है? आंसर है option B, Goa. Clean a thon पहल की शुरुआत गोवा के मीरामार बीच पर समुद्र तट के सफाई अभियान के साथ हुई। गोवा सरकार के सहयोग से दिव्यस फाउंडेशन और भामला फाउंडेशन द्वारा आयोजित क्लीन ए थॉन पहल की शुरुआत की है। इस अभियान का आदर्श वाक्य है, न गंदगी करूंगा न करने दूंगा। निम्न में से बिहार के किस उत्कृष्ट शिल्पकार को वर्ष 2017 के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर है ऑप्शन सी, श्रीमती महानामा देवी को। मधुबनी बिहार के श्रीमती महानामा देवी को वर्ष 2017 के लिए गोदना पेंटिंग के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इन पुरस्कारों का मुख्य उद्देश्य शिल्प कौशल में उनकी उत्कृष्टता और भारतीय हस्तशिल्प एवं वस्त्र क्षेत्र में बहुमूल्य योगदान के लिए मान्यता देना है। पुरस्कार में एक सोने का सिक्का, 2 लाख रुपए की पुरस्कार राशि, एक ताम्रपत्र, एक शॉल और एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। तिरपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पुरस्कार किस फिल्म को दिया गया?
आंसर है option A, I have electric dreams. इस महोत्सव की सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए प्रतिष्ठित golden peacock Spanish film I have electric dreams ने जीता है। कोस्टा रिका के फिल्म निर्माता वैलेंटीना मोरेल द्वारा निर्देशित इस फिल्म में 16 वर्षीय लड़की ईवा के वयस्क होने का अद्भुत चित्रण किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 में ओवरऑल बेस्ट पवेलियन में बिहार को किस पदक से सम्मानित किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, रजत पदक से। 14 नवंबर 2022 को केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 के 41वें संस्करण का उद्घाटन किया। इस मेले की theme vocal for local, local to global रखी गई है। मेले में बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र भागीदार राज्यों में शामिल है तथा उत्तर प्रदेश और केरल फोकस राज्य के रूप में शामिल है। हाल ही में पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए डॉक्टर मंगलम स्वामीनाथन राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? आंसर है ऑप्शन ए, विष्णु त्रिपाठी को। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संपादक विष्णु त्रिपाठी को पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित डॉक्टर मंगलम स्वामीनाथन राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। हाल ही में किसे पेरू के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, बेट्सी चावेज को। पेरू के राष्ट्रपति पेट्रो कैस्टिलो ने संस्कृति मंत्री बेट्सी चावेज को देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। पुस्तक the little boy of joy के लेखक कौन हैं? आंसर है ऑप्शन डी, दलाई लामा एवं आर्क बिशप डेसमंड टूटू। निम्नलिखित में से किसे फीफा वर्ल्ड कप 2022 में महिला रेफरी के रूप में चुना गया है? आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी को। स्टेफनी फ्रेपर्ट, फ्रेपर्ट, सलीमा मुकानसांगा और यामाशिता योशिमी, इन सभी को। कतर में हो रहे फीफा विश्व कप 2022 के लिए कुल 36 रेफरी चुने गए हैं, जिसमें पहली बार तीन महिला रेफरियों को शामिल किया गया है, जिसमें फ्रांस के स्टेफनी फ्रेपर्ट, रवांडा की सलीमा मुकानसांगा और जापान की यामाशिता योशिमी शामिल है। इसके अलावा 69 असिस्टेंट रेफरी भी चुने गए हैं, जिसमें ब्राजील की नूजा बैंक सॉरी नुजा बैक, मैक्सिको की करेन डियाज मदीना और अमेरिकी कैथरीन नेस सॉरी नेस्बिटा शामिल है। हाल ही में चौथी भारत फ्रांस वार्षिक रक्षा वार्ता 2022 कहां आयोजित किया गया?
आंसर है ऑप्शन ए, नई दिल्ली में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 28 नवंबर 2022 को फ्रांस के रक्षा मंत्री सेबेस्टियन लोकोर्नू के साथ नई दिल्ली में चौथी भारत फ्रांस वार्षिक रक्षा वार्ता की सह अध्यक्षता की। वार्ता में दोनों मंत्रियों ने रक्षा संबंधों, आतंकवाद की रोकथाम, हिंद प्रशांत क्षेत्र में समुद्री सुरक्षा और आत्मनिर्भर भारत नीति के अनुरूप औद्योगिक और प्रौद्योगिकी साझेदार सहित विस्तृत विषयों पर चर्चा की। टीबी मुक्त भारत अभियान के लिए किसे राष्ट्रीय राजदूत के रूप में नामित किया गया? आंसर है ऑप्शन ए, दीपा मलिक को। पद्मश्री एवं खेल रत्न अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित भारत की पहली महिला पैरालंपिक पदक विजेता दीपा मलिक को क्षय रोग यानी कि टीबी मुक्त भारत अभियान की राष्ट्रीय दूत नियुक्त किया गया है। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण में आईसीएफटी यूनेस्को गांधी पदक किस फिल्म को दिया गया? आंसर है ऑप्शन सी, नारगेसी को। ईरानी फिल्म नारगेसी ने भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण में आईसीएफटी यूनेस्को गांधी पदक जीता है, जो एक ऐसी फिल्म के लिए दिया गया है जो महात्मा गांधी के शांति, सहिष्णुता और अहिंसा के आदर्शों को दर्शाती है। फिल्म का निर्देशन पायम अस्कंदरी ने किया है। फिल्म में डाउन सिंड्रोम के साथ एक इंसान के संघर्ष को दिखाया गया है। तो ये थे 29 नवंबर 2022 के कुछ important current affairs. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।